Adhik Prapt Karne Ki Prakriya. लेखक Yash Maaker. अध्याय पाँच। अपने मस्तिष्क का प्रयोग करो। हमारे लिए सोचने का काम हमारा मस्तिष्क करता है। यह हमारा बेहद शक्तिशाली पर्सनल कंप्यूटर है, जो हमारा कंट्रोल सेंटर है। इससे आप जो भी तार्किक काम करवाना चाहें, आप करवा सकते हैं। यह आपसे इसके लिए किसी भी तरह के सवाल जवाब नहीं करेगा। यह आज्ञाकारी नौकर की तरह बस आपके आदेश का पालन करेगा। इससे काम लेने के लिए बस हमें सही तरीका पता होना चाहिए। अगर हम इसे सही निर्देश देंगे तो यह हमारे लिए समृद्धि का सृजन करेगा, और अगर हम इसे गलत निर्देश देंगे तो यह हमारे लिए दुर्भाग्य का भी निर्माण कर सकता है। इस कहावत को हम बहुत बार सुन चुके हैं कि इंसान जैसा सोचता है वैसा ही बन जाता है, लेकिन ज़्यादातर लोग इसके प्रयोग के सही तरीके से अनजान ही बने रहते हैं। उन्हें कभी यह आभास ही नहीं होता कि वे अपने मस्तिष्क को गलत निर्देश दे रहे हैं, जिसकी वजह से उनके जीवन में उथल-पुथल मची हुई है। वे अस्थिरता की परिस्थितियों में जकड़े हुए हैं। कहीं यही स्थिति आपके साथ तो नहीं है? आइए इसे गहराई से समझें और इससे बाहर निकलें। अपने आप से हमेशा सच बोलें। क्या हम अपने आप से सच बोलते हैं? बहुत से मामलों में तो नहीं, लेकिन यह बहुत खतरनाक है। इसका एक और खतरनाक पक्ष यह है कि जब हम चुप होते हैं तब हम और ज़्यादा बातें करते हैं। हम अपने मुंह से 110 से 250 शब्द प्रति मिनट बोल सकते हैं, लेकिन जब हम मौन होते हैं तब हम अपने मन में 1100 से लेकर 1800 शब्दों की तेज गति से बातें कर रहे होते हैं। यह आप अभी देख सकते हैं। आप एक मिनट मौन होकर यह जांचें कि आप अपने आप से कितनी तेज गति से बातें कर रहे हैं, जिसमें बहुत सारा झूठ होता है और हमारा अवचेतन मन उस झूठ को बिना परीक्षण किए मान लेता है, जिसका परिणाम आज हमारे सामने है, जिसका जीता जागता उदाहरण हम खुद हैं। हमने बहुत बार अपने आप को अपनी वित्तीय वास्तविकता के बारे में सच नहीं बताया है, जिसके कारण हम अपने आप को कभी कम आंकते रहते हैं और कभी-कभी ज़्यादा आंकते रहते हैं। इसी वजह से हम ठीक ढंग से यह अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि हमें कितना धन या कोई अन्य वस्तु कब और कैसे चाहिए। हम बहुत बार खुद को यह सच नहीं बताते कि हाँ, मुझे इससे डर लगता है या मुझे इसे खोने का डर है। बहुत बार हमारा डर यह होता है कि लोग क्या कहेंगे। कई बार किसी बात को लेकर हम इतने उत्साही हो जाते हैं कि हम यह सोचने लगते हैं कि मुझे इसके लिए आगे चाहे आग का दरिया ही क्यों न पार करना पड़े, मैं इसे हासिल करके रहूंगा।
और हम आग लगाकर अपने लिए खुद आग का दरिया तैयार कर लेते हैं। जब हम खुद को यह सच बता देते हैं तो अपने आप से हमारा अगला सवाल यह होना चाहिए कि मैं इस डर से कैसे बाहर निकल सकता हूँ, मैं वह कौन सा काम करूँ या गतिविधि करूँ ताकि मेरा यह डर खत्म हो जाए। लेकिन यह प्रक्रिया तभी संभव है जब हम अपने आप से हमेशा सच बोलें। हमें यह सच किसी और से कहने की आवश्यकता नहीं है, बस अपने आप के साथ सच्चे रहें। एक उदाहरण देखें कि आज मेरे बॉस ने मुझे महीने के अंत में टारगेट पूरा न होने के लिए रिव्यू मीटिंग में सबके सामने भला बुरा कहा। अब तो मैं इस खड़ूस के लिए एक पल भी काम नहीं कर सकता। मैं मीटिंग खत्म होते ही ईमेल से अपना रेजिग्नेशन इसके मुंह पर दे मारूंगा। मुझे इतना बड़ा कोई इसकी तनख्वाह ने थोड़ा ही किया है, मेरी भी कोई इज्जत है। आज तो इसने मेरे स्वाभिमान को ललकारा है। मैं इसे दिखा दूंगा कि मैं क्या चीज़ हूँ। जब इसी तरह की कोई परिस्थिति बनती है तब हम ज़्यादातर बार इसी तरह से अपने आप से बातें करते हैं, क्योंकि तब हम अपने मस्तिष्क की बजाय अपने दिल से सोचते हैं। हम अपने आप से इतनी तेज गति से झूठ बोलते हैं कि बेचारा मन इसी को सच मान लेता है और एक ईमेल टाइप करता है और बॉस को भेज देता है। बस खेल खत्म। हमने अपने आप से यह झूठ बोला कि सारी गलती बॉस की है और मेरी कोई गलती नहीं है। हालांकि टारगेट तो हमने पूरा नहीं किया है। हमने ही तब डींगे हाँकी थी जब हमें बॉस ने बड़ा टारगेट दिया था, क्योंकि मोटिवेशन सेमिनार में वक्ता की बातों से हम इतने प्रभावित हो गए थे कि तब हम फिर से अपने मस्तिष्क की बजाय अपने दिल से सोचने लगे थे। तब हमने अपने आप से झूठ बोला था कि अब तो चाहे आग का दरिया ही क्यों न पार करना पड़े, मैं इस टारगेट को अचीव करके रहूंगा। और फिर हमने स्वयं ही अपने चारों ओर आग लगाकर एक दरिया बना लिया। इस आग की आंच हमें रिव्यू मीटिंग में सबसे ज़्यादा महसूस हुई। हमने तब भी अपने आप से झूठ बोला था और आज भी अपने आप से झूठ बोल रहे हैं। इसके बजाय अगर हमने अपने मस्तिष्क से काम लिया होता और अपने आप के साथ सच्चे रहे होते तो मोटिवेशन के चक्कर में इतना बड़ा टारगेट लेने की बजाय बॉस से इसे अपनी क्षमताओं व परिस्थितियों के हिसाब से कम करने की रिक्वेस्ट की होती और फिर मेहनत से इस टारगेट को पूरा करते या फिर इससे ज़्यादा करते, तब हम परफॉर्मर ऑफ द मंथ का सर्टिफिकेट पाते। मैं आपसे यह बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि आप स्वयं को कम आंकें या जानबूझकर छोटा लक्ष्य निर्धारित करें। मेरा तो बस यही कहना है कि जो वास्तविक हो वही स्वीकारें, स्वयं के साथ सच्चे रहें और इसे स्वीकार करने के बाद इतनी मेहनत करें कि मेहनत के सारे रिकॉर्ड तोड़ दें। और हाँ, अपने दिन की नौकरी करते रहें, वह साथ ही साथ आसपास अपना व्यवसाय शुरू करने के अवसरों को खुले दिमाग से खोजते रहें। संभावनाओं के अवसर आपको स्वयं के आसपास ही मिल जाएंगे, लेकिन जब तक आपको अवसर नहीं मिलते तब तक अपनी नौकरी में बने रहें। भावनाओं में बहकर जो हाथ में है उसे मत गंवाएं।
शेड हेमस्टेटर द्वारा लिखित एक पुस्तक, जिसका नाम है क्या कहें जब स्वयं से बात करें, इस बारे में एक बेहतरीन पुस्तक है कि हम अपने आप से क्या बातें करते हैं और हमें क्या बात करनी चाहिए ताकि हमारा मस्तिष्क वह सोचने लगे जो हम करना चाहते हैं। भावनाओं का अपने पक्ष में प्रयोग करें। हमारी भावनाएँ तो हमारे पास रहेंगी ही, हमें अपने मस्तिष्क से सोचना सीखना है, क्योंकि मस्तिष्क को भगवान ने सोचने के लिए ही बनाया है। सोचने के लिए अपनी भावनाओं का प्रयोग करना सीखें, न कि भावनाओं में बहकर सोचें। हम सही विचारों को चुनकर ही मस्तिष्क के रास्ते अपने डर को मन से निकालकर लालच का सामना करते हुए अपनी कमजोरियों और ज़रूरतों को पहचानकर सही रास्ते पर पहुँच सकते हैं। अवसरों को पहचानने के लिए हमेशा अपना मस्तिष्क खुला रखो, क्योंकि अवसर हमेशा आपके आसपास होते हैं। इन्हें बंद मस्तिष्क वाले नहीं देख पाते। जो लोग अपने मस्तिष्क को खुला रखते हैं और जो समस्याओं के ज़्यादा समाधान खोजने में माहिर होते हैं, वे तत्काल अवसरों को पहचान लेते हैं, वह इसे धन में बदल लेते हैं। क्या इस समय आपकी आमदनी आपके सपनों को पूरा करने के लिए पर्याप्त नहीं है? क्या आप इसे बढ़ाना चाहते हैं? तो आपके लिए एक सलाह है, आप अपना मस्तिष्क खुला रखें ताकि जब अवसर आपके सामने आए तो आप उसे तुरंत पहचान लें। बस इस बात का आप हमेशा ध्यान रखना कि लालच और डर की भावना कभी आपके ऊपर हावी न हो सके। ये भावनाएँ इंसान को उसके लक्ष्य से भटका देती हैं। इन दो भावनाओं के कारण ही इंसान पैसे के लिए काम करने के लिए मजबूर हो जाता है। हर एक की आत्मा का एक हिस्सा लालच व डर का होता है और दूसरा हिस्सा स्वावलंबन की भावना का होता है। हमें अपना स्वावलंबन वाला हिस्सा मजबूत रखना चाहिए। सभी भावनाएँ बुरी नहीं होती। भावनाओं के कारण ही तो हम इंसान हैं। भावनाएँ चलायमान ऊर्जा होती है। रॉबर्ट टी कियोसाकी का भावनाओं के बारे में कहना है कि अपनी भावनाओं के बारे में ईमानदार रहो। अपने मस्तिष्क व अपनी भावनाओं का प्रयोग अपने विरोध में नहीं बल्कि अपने समर्थन में करो। वर्तमान समय में जागरूक रहें। अगर कोई इंसान अपने जीवन में स्थायी शांति, संतोष और समृद्धि महसूस करना चाहता है तो वर्तमान जागरूकता एक अति आवश्यक घटक है। यहाँ पर हम यह समझेंगे कि वर्तमान समय में जागरूक कैसे रहा जाए। हम इसे अपने दैनिक जीवन का स्थायी हिस्सा बनाने के लिए कैसे अपनी मानसिकता में बदलाव करें। आप चाहे किसी भी दार्शनिक पृष्ठभूमि से संबंध रखते हो, आपका नजरिया चाहे जो हो, इसके बावजूद सफलता के लिए आपको इस अंतर्दृष्टि को अपनाना ही होगा।
जब हमें कोई नई स्किल डेवलप करनी हो या फिर किसी बेहद विकट चुनौती का सामना करना हो, जिससे निकलना बेहद मुश्किल लग रहा हो, तब उस समय हमें जिन चीज़ों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, वे हैं धैर्य, एकाग्रता और अनुशासन। ऐसी परिस्थितियों में जब हम धैर्य रखते हैं, तब हम परिस्थितियों को स्वीकार कर लेते हैं। जैसे कि हमने अध्याय चार में सीखा है कि जब हम स्वीकार कर लेते हैं, तब हम परिस्थितियों और अपने बीच होने वाले संघर्ष को बेहद कम कर देते हैं। हम यह स्वीकार लेते हैं कि ठीक है, आप शेर नहीं, सवा शेर हैं। जब हम स्थिति को स्वीकार कर लेते हैं, तब हम अपनी एकाग्रता को भंग होने से बचा लेते हैं, जिससे हम समाधान पर एकाग्रता से सोच सकते हैं और उन पर कार्य कर सकते हैं। ज़्यादातर मामलों में हम परिस्थितियों को वह जैसी है, उसी स्वरूप में स्वीकार नहीं करते हैं, जिस वजह से हम संघर्ष की आग में झुलसते रहते हैं और अपने समाधान पर एकाग्रता बना ही नहीं पाते हैं। अनुशासन के बारे में तो आप सोच भी नहीं सकते, लेकिन जब हम धैर्य से स्वीकारने और एकाग्रता के साथ जब समस्या के समाधान पर कार्य करते हैं, तब अनुशासन की बेहद आवश्यकता होती है। हम अनुशासित प्रयास से हर समस्या का समाधान खोज सकते हैं। अगर हमने बार बार असफलता की मुश्किलों का सामना करना छोड़ दिया होता तो क्या हम कभी साइकिल चलाना सीख सकते थे? क्या कभी वर्णमाला या गिनती पढ़ना सीख सकते थे? तो क्यों हम बड़े होकर किसी पहले प्रयास में असफल होने पर उस लक्ष्य को छोड़ देते हैं? हम बचपन में सीखे और बार बार अपनाए गए अभ्यास के सिद्धांत को भूल गए हैं, जो किसी भी लक्ष्य को पाने के लिए स्थिर प्रयास करने की प्रक्रिया होती है। हम उचित अभ्यास के बिना किसी भी स्किल या सब्जेक्ट में महारत हासिल नहीं कर सकते हैं। हमें अभ्यास तब तक जारी रखना चाहिए जब तक यह हमारी आदतों व व्यवहार में ऑटोमेटिक न हो जाए, क्योंकि हमें वह हर प्रक्रिया पूरी करनी होती है जो काम को पूरा करने के लिए आवश्यक हो। हमें प्रेजेंट में जीने के लिए एकाग्रता की बहुत आवश्यकता होती है। अपने वर्तमान को महसूस करने की प्रक्रिया अपनाने के दौरान हम चाहे किसी भी स्थिति से गुजर रहे हों, जिसमें व्यक्तिगत आकांक्षा की ओर बढ़ना या किसी मुश्किल समय से गुजरना शामिल हो सकता है, हम उस समय तनाव और चिंता मुक्त होने लगते हैं। इस समय हमारा मन आत्मविश्वास से भर जाता है और यह मानने लगता है कि मैं ऐसी स्थिति में पहुँच जाऊँगा जिस पर पहुँचना पहले मुझे असंभव लग रहा था। लक्ष्य पूर्ति की प्रक्रिया में संलग्न हमारा मस्तिष्क शांत व वर्तमान में रहता है। यह हर काम पूरी सटीकता, एकाग्रता और शुद्धता से करने लगता है, जिससे हमारे मस्तिष्क व शरीर की पूरी ऊर्जा चलती है। वह यह हमारे द्वारा निर्धारित कार्यों का पालन सटीकता से करता है। जब हमारा मस्तिष्क ऑटोमेटिक होकर हमारे सही निर्देशों का पालन करने लगता है, तब हम शांत और चिंता से पूरी तरह मुक्त हो जाते हैं।
इस तरह से हम वर्तमान में जीने लगते हैं। इस समय हम वही कर रहे होते हैं जो हमें करना होता है। जब हम वर्तमान में होते हैं, तब हम जो अनुभव कर रहे होते हैं, उसके बारे में हम पूरी तरह से जानते हैं। जब हमारा मस्तिष्क वर्तमान में कार्य कर रहा होता है, तब हम शारीरिक व मानसिक रूप से किसी अनावश्यक गतिविधि में शामिल नहीं होते हैं। हम वही कर रहे होते हैं जो हमें करना होता है। यदि हमारे विचार हमारे नियंत्रण में नहीं है, तब हमारा वर्तमान और भविष्य दोनों हमारे नियंत्रण में नहीं होते हैं। यानी अगर हमें अपने मन पर नियंत्रण करना है तो हमें अपने विचारों पर काबू पाना होगा। जब हम बिना किसी प्रक्रिया का पालन किए टारगेट बनाकर रिज़ल्ट के बारे में इंतज़ार करते हैं, तब हम अपने आप को धोखा दे रहे होते हैं। हमारे इस लक्ष्य के पूरा होने के बहुत ही कम मौके हैं। प्रक्रिया अपनाने का मतलब केवल टारगेट को पहचान कर उसे लिखना और फिर परिणाम का बैठकर इंतज़ार करना ही नहीं होता है, बल्कि इसे पूरा करने के लिए बनाई गई कार्य योजना की प्रक्रिया को इच्छा व ऐच्छिक जागरूकता के साथ बार बार दोहराना होता है। यानी जब हम एक टारगेट के लिए अभ्यास कर रहे होते हैं, तब हम एक खास इरादे के साथ जानबूझकर दोहराव की प्रक्रिया में शामिल होते हैं। जब हम इस प्रोसेस को अपनाते हैं, तब चाहा गया परिणाम खुद चलकर हमारे पास आ जाता है। लेकिन जब हम केवल परिणाम पर ही पूरी तरह एकाग्र हो जाते हैं, तब हम जल्दी ही प्रक्रिया से ऊब जाते हैं, बेचैन, निराश और अधीर हो उठते हैं। इसलिए हमें अपनी पूरी एकाग्रता इस समय मैं क्या कर रहा हूँ, यानी प्रक्रिया पर ध्यान देना होता है। तब हमें वर्तमान समय में जो करना चाहिए, हम वही कर रहे होते हैं और जहाँ हमें होना चाहिए, हम वहीं पर होते हैं। हम अपने सपनों को पाने के लिए किसी खास प्रक्रिया को अपनाते हैं और उस पर काम शुरू कर देते हैं। तब हमें चाहे अस्थायी रूप से ही सही अपने इच्छित परिणाम के प्रति लगाव छोड़ देना चाहिए। जब हम पूरी तरह से टारगेट की बजाय प्रोसेस पर एकाग्र हो जाते हैं, तब हमारे सभी मानसिक दबाव अपने आप दूर हो जाते हैं। बहुत सारे लोगों को यह जानकारी न होने के कारण वे अपनी ऊर्जा बर्बाद कर रहे हैं, जिसका उन्हें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है। इसलिए प्रोसेस को अपनाएँ, वर्तमान में रहें, अपने लक्ष्य को पाने के लिए हमेशा प्रक्रिया पर एकाग्र रहें। इस बात को ध्यान में रखें कि हम क्या और क्यों हासिल करना चाहते हैं। कभी कभी हमें लगने लगता है कि हमें यह कैसे पता चलेगा कि मैं वर्तमान क्षण में हूँ या नहीं। इसके लिए यह है कि अगर आप अभी अधीरता का अनुभव कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि आप वर्तमान क्षण में नहीं हैं। आप इस समय जो कर रहे हैं वह वह नहीं है जो आपको करना चाहिए। इसका सीधा सा मतलब यही है कि अभी आपने प्रक्रिया को अपनाकर उस पर एकाग्रता से काम करना शुरू नहीं किया है। अभी भी आप उसे बाहर खोज रहे हैं जो आपके अंदर है, जो आपके पास है। इस आदत को बदलना होगा।
आदतों का चुनाव सावधानी से करें। कई बार हम मस्तिष्क से नहीं बल्कि भावनाओं से काम लेते हैं और हमारी भावनाएँ कई बार गलत जवाब देती हैं। हमें अपनी आदतों को बड़े ध्यान से चुनना चाहिए। आदतें हमेशा हमारे द्वारा ही सीखी जाती हैं। हमें इनके प्रति जागरूक रहना चाहिए। अनजाने में ही अगर हमने एक भी गलत आदत सीख ली तो इसका हमें बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है, जिस नुकसान को भरने में हमारा बहुत सा समय और काफ़ी जीवन ऊर्जा बर्बाद हो जाती है। जागरूकता से हम उन आदतों को अपनाने से बच सकते हैं जो हमारे लिए गलत साबित होने वाली हैं। हमें अपनी आदतों का ऑडिट करते रहना चाहिए ताकि हमें पता चल सके कि हमें अनजाने में कौन सी आदत लग गई है जो मुझे पीछे रोके हुए है, जिसकी वजह से मुझे आगे बढ़ने में परेशानी हो रही है, क्योंकि हम उस चीज़ को नहीं बदल सकते जिससे हम अनजान होते हैं। मान लीजिए किसी को सिगरेट पीने की गलत लत पड़ गई है। यह आदत आज ही नहीं लगी है। किसी भी आदत को हमारे व्यवहार में आने के लिए और ऑटोमेटिक होने के लिए बहुत सारा समय लगता है। आइए सिगरेट की आदत का विश्लेषण करते हैं। काफ़ी समय पहले उसके दोस्तों ने कहा होगा कि एक कश लगाकर देखो, एक कश में कोई आदत थोड़ी ही पड़ जाएगी। वह ऐसे माहौल में रहा होगा जिसमें ज़्यादातर समय सिगरेट पीने वाले उसके आसपास रहते होंगे। उसे किसी प्रकार के दबाव या दुख का एहसास हुआ होगा और उसी समय उसे किसी ने धूम्रपान करने की या इससे अपने मानसिक दबाव से छुटकारा पाने की कहानी सुनाई होगी। इतना माहौल मिलते ही उसके दिमाग ने कहना शुरू कर दिया, एक दो कश से कुछ नहीं होने वाला है, इससे कोई आदत थोड़े ही पड़ जाएगी। और मैं कौन सा चैन स्मोकर बनने वाला हूँ? मेरे वो वाले अंकल भी तो इतने सालों से धूम्रपान कर रहे हैं, आज तक तो उन्हें कोई तकलीफ नहीं हुई। कुछ नहीं होता, आज इसका स्वाद चख ही लिया जाए। अब दोस्तों के खर्चे पर सिगरेट पीते शर्म आने लगी है। आज सिगरेट, कोल्ड ड्रिंक्स और स्नैक्स का खर्चा मेरी तरफ से है। अरे यार, एक एक बियर होनी ही चाहिए, एक दोस्त ने सलाह दी। फिर कुछ दिनों में यह खर्चा भारी पड़ने लगा। अब इसका समाधान खोजा गया और अपने लिए एक पैकेट सिगरेट खरीद लिया। अब जब भी थोड़ा तनाव होता है तो दिन में दो तीन बार धूम्रपान करने लगे। वैसे मुझे इसकी लत नहीं है, बस मन बहलाने के लिए ही धूम्रपान करता हूँ। यह कहकर वह अपने आप से झूठ बोलकर इस आदत को छिपाने लगा है। आदतें इसी तरह से लगती है। वह चाहे मद्यपान की आदत, धूम्रपान की आदत, बैठे बैठे ज़्यादा सोचने की आदत, ज़्यादा पैसे खर्च करने की आदत, कंजूसी की आदत, दूसरों के स्किल को अपना बनाने की आदत, बिना कुछ किए ही कुछ पाने की आदत, किताबें न पढ़ने की आदत, स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बरतने की आदत, ज़्यादा बातें करने की आदत, ज़्यादा सोने की आदत, ज़्यादा खाने की आदत, नाक में उंगली करने की आदत, अपग्रेड न होने की आदत, शुरुआत करके ख़त्म न करने की आदत, अपना लक्ष्य न बनाने की आदत, अपने निर्णयों पर न टिके रहने की आदत, झूठ बोलने की आदत, डींगे हाँकने की आदत, हमेशा सुस्त रहने की आदत, पहल न करने की आदत और सकारात्मक की बजाय नकारात्मक बातें करने की आदत।
इन जैसी और भी अनेक आदतें होती है जो हमें अनजाने में ही लग जाती है। अनजाने में लगी आदत हमें इतने नुकसान पहुंचाती है जिसका मुआवजा हम जीवन भर भरते रहते हैं। सही आदतों को अपनाकर हमें इस बारे में सतर्क रहना होगा कि हमें इनसे क्या हासिल करना है, ताकि हम यह ठीक ठीक जान सकें कि लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमें कौन सी प्रक्रिया को जानबूझकर बिना यह जज करते हुए कि यह काम करेगा या नहीं, इसे दोहराना होगा। कुछ समय तक किसी भी आदत को जानबूझकर दोहराने से वह हमारी एक नई आदत में बदल जाती है और फिर यह हमारी किसी पुरानी आदत की जगह ले लेती है। कई बार हमें यह लगता है कि इसमें बहुत लंबा समय लगने वाला है, इतना धैर्य कहाँ से लाएँगे? हमें यह जान लेना चाहिए कि हमें इसे कहीं से लाने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि यह तो हमारे अंदर पहले से ही भरपूर मात्रा में उपलब्ध है। धैर्य से प्रक्रिया को पूरा करें। अपने वर्तमान के प्रति जागरूक होना हमारा धैर्य की ओर पहला कदम है। जब हम अपने आप से बिना मतलब एक बेलगाम घोड़े की तरह बिना रुके लगातार उल जलूल बातें कर रहे होते हैं, तब ये विचार आपके सोचने की प्रक्रिया को बाधित कर देते हैं। ये आपको बिना बात के ही उलझन में डाले रखते हैं और आपको अपनी ओर खींच रहे होते हैं। कभी-कभी हम इस तरह के विचारों में उलझ जाते हैं कि हम पूर्णता तक कैसे पहुंचें। परमात्मा और प्रकृति को छोड़कर किसी भी अन्य काम या विचारों का कोई पूर्णता बिंदु नहीं होता है, क्योंकि हर किसी में कुछ और बढ़िया करने की संभावना हमेशा रहती है। जब पहली बार टायर बना था तब उसे पूर्ण माना गया था, लेकिन असल में यह आज भी पूर्ण नहीं है, क्योंकि अभी भी इसके सही केंद्र बिंदु को खोजना बाकी है। हाँ, अभी भी पाई का सही सही मान खोजना बाकी है। इसलिए पूर्णता के विचारों को रोककर इसकी ओर बढ़ने वाली प्रक्रिया के द्वारा अपने लक्ष्य की ओर प्रगति पर अपना ध्यान एकाग्र करना चाहिए। और यह भी कि संसार में किसी भी चीज़ में पूर्णता तक पहुँचने जैसी कोई चीज़ नहीं होती है। हमें पूर्णता की तरफ ध्यान न देकर प्रगति की ओर ध्यान देना चाहिए। तो हमें यह तो जानना ही चाहिए कि आखिर यह प्रगति क्या है। प्रगति का सीधा सा मतलब यह है कि वह प्राकृतिक परिणाम जो कुछ भी करने की प्रक्रिया पर केंद्रित रहने से उत्पन्न होता है। अब एक सवाल यह भी मन में उठ रहा होगा कि प्रक्रिया से मेरा क्या मतलब है। प्रक्रिया का मतलब यह है कि जब हम अपने उद्देश्य को ध्यान में रखकर वर्तमान क्षण पर पूरी तरह एकाग्र होते हैं, तब आपके द्वारा लक्षित परिणाम आपकी ओर आसानी से खींचा चला आता है। हमें हमेशा लक्ष्य को पाने की प्रक्रिया पर ध्यान लगाना होता है।
हमें लक्ष्य को तो कभी कभार ही देखने की आवश्यकता होती है, ताकि हमें यह आभास रहे कि हम सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं या नहीं। जब हम किसी भी चीज़ का वास्तविक आनंद लेना चाहें तो यह तुरंत प्रस्तुत हो जाए तो इसका आनंद खत्म हो जाता है। बल्कि इसका आनंद तो हमें तब ज़्यादा अनुभव होता है जब इसके लिए आवश्यक सहन शक्ति और धैर्य को बनाए रखते हुए थोड़े लंबे समय तक इसके लिए काम किया जाए। जब हम अपने लक्ष्य के लगाव को त्याग कर अपना पूरा ध्यान उसे पाने की प्रक्रिया पर लगा देते हैं, तब आप वास्तव में हर पल अपनी इच्छा को पूरा कर रहे होते हैं जिसका आपने सपना देखा है। यह याद रखें कि लक्ष्य निर्धारित करते समय इसके परिणामों के बारे में यह जज न कीजिए कि यह पूरा होगा या नहीं। बस शांत मस्तिष्क से प्रक्रिया को पूरा करते रहें। यह शांत भाव और धैर्य आपकी अपने आप से वह बातचीत जो आपको परेशान करती रहती है, उसे शांत कर देता है, क्योंकि आपके द्वारा जानबूझकर दोहराया गया हर प्रयास आपकी प्रगति का सूचक है। कुछ भी मुफ़्त में नहीं मिलता। कई बार लोगों को यह गलतफहमी रहती है कि हमें फलां वस्तु या सेवा मुफ़्त में मिल रही है। संसार का यह नियम है कि हमें हर उस वस्तु या सेवा की कीमत चुकानी पड़ती है जो हमें मिल रही है या हम जिसे पाने की इच्छा रखते हैं। हाँ, कीमत चुकानी पड़ती है। हमें समृद्धि चाहिए तो वर्तमान समय में मज़े करने के सुख को गंवाना पड़ता है, जो आपके उज्जवल भविष्य की कीमत है। अगर हमें अच्छा स्वास्थ्य चाहिए तो हमें व्यायाम करने के लिए आलस को त्यागना होगा, जो स्वास्थ्य की कीमत है। हमें कुछ भी चाहिए तो इसके लिए कीमत चुकानी पड़ती है। कुछ लोग सोचते हैं कि कीमत केवल पैसे के रूप में चुकाई जाती है। अगर आप भी यह सोचते हैं तो इसे बदल लें, क्योंकि कीमत पैसे के अलावा समय, आराम, सुख, इंतज़ार, मेहनत और इच्छा आदि के रूप में भी चुकाई जाती है। हमें अपने सपनों को पूरा करने के लिए भी कीमत चुकानी पड़ेगी। हमें अथक मेहनत के रूप में अपने आराम करने के समय में कमी करके सुबह जल्दी उठकर सुबह के आनंद को त्याग कर काम पर लगने के रूप में अपने टीवी देखने और दोस्तों के साथ खेलने जाने को त्याग कर और अपने सप्ताहांत में मज़े करने के सुख को त्याग कर हमें अपने सपनों को पूरा करने के लिए कीमत चुकानी पड़ती है। कीमत चुकाने के अलावा इसका और कोई विकल्प नहीं है। हाँ, यह आपको तय करना है कि आपको अभी कीमत चुकाकर बाद के सालों के लिए अपने व अपने परिवार को सुखद भविष्य देना चाहते हैं या फिर अभी मज़े करके अपने व अपने परिवार के द्वारा बाद में इसकी दुखदायक कमियों के रूप में कीमत चुकानी है। फैसला आपके हाथ में है। आपके लिए कोई दूसरा फैसला नहीं कर सकता। अपने भाग्य के निर्माता आप स्वयं हैं। यह किसी ने पहले से लिखकर आपके माथे पर अंकित नहीं किया है कि आपका भाग्य अच्छा होगा या बुरा।
यह तो हमारे मस्तिष्क में विचारों के रूप में वह हमारे हाथों में है कि हम इनके द्वारा आज कौन से काम करते हैं, जिससे यह तय होता है कि हमारा भविष्य सुखद होगा या दुखद। इसलिए हमें यह ठीक से अपने मस्तिष्क में बैठा लेना चाहिए कि इस पल पल बदलते संसार में कुछ भी मुफ़्त में नहीं मिलता। यहाँ पर हर किसी भी वस्तु या सेवा की उचित कीमत चुकानी पड़ती है। फिर भले ही वह कीमत आप अपनी मर्ज़ी से चुकाते हों या कोई आपसे उसे ज़बरदस्ती वसूलता हो, चुकानी तो पड़ेगी। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो।